बीती रात Tundla Toll Plaza पर किसी वाहन चालक के साथ मार पिटाई की खबरें आ रही है। हिंदुस्तान में छपी खबरों के अनुसार मामला इस प्रकार है कि एक वकील साहब टोल प्लाजा से गुजर रहे थे। उन्हें टोल से गुजरने में सात से आठ मिनट मिनट की देरी हुई और उन्होंने टोल बूथ पर जाकर टोल का भुगतान करने से मना कर दिया। जहां पर टोल कर्मचारियों ने उनको काफी समझाया, लेकिन वह नहीं समझे और इसी बीच बात बढ़ती गई। कुछ वाहन चालक ने कहा तो कुछ टोल वालों ने कहा और इस बीच हाथापाई होते होते वह मारपीट में बदल गई। टोल कर्मचारियों द्वारा सीधे मारपीट में शामिल होना गलत है तथा सरकार की साख को खराब करता है। यदि वाहन चालक नियमानुसार भुगतान करने की बजाय विधिविरुद्ध टोल लेन को अवरुद्ध कर रहे हैं और अन्य लोगों का रास्ता रोक रहे हैं तो टोल कर्मचारी को 112 पुलिस सहायता अथवा लोकल थाना अधिकारी को अविलंब अवगत करना चाहिए। इस मामले में जो वाहन चालक है उन्होंने पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई है। पुलिस ने तुरंत कार्यवाही करते हुए इस मामले में Tundla Toll Plaza के शिफ्ट प्रभारी और टोल प्रबंधक को Firozabad पुलिस द्वारा गिरफ्तार किया गया है। यह देखने वाली बात है कि मारपीट किनके द्वारा की गई थी और क्यों की गई थी। जिस शिफ्ट इंचार्ज की शिफ्ट में घटना घटी, क्या टौसे तथा अन्य को टोल प्लाजा की नौकरी से बर्खास्त किया जाएगा, ये बड़ा सवाल।